नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में बात करेंगे josaa 6 round का। जैसे आपको पता है रिजल्ट वगैरह आ गया है, इसके बाद आपको क्या करना है, तो उसके लिए मैंने जैसे तीन Possibilities हो सकती हैं, ठीक है, तीन केसेस मैंने ले लिए कि अगर मान लीजिए आपको NIT+ seat allot हुई है, ठीक है, सिक्स राउंड में या फिर वन से सिक्स राउंड के बीच में अगर NIT+ seat allot हुई है, या अगर ट्रिपल IIT या सॉरी या IIT seat allot हुई है, या फिर अगर कोई भी सीट अलॉट नहीं हुई है, तब तीनों केसेस में क्या करना है, ठीक है, सबसे बेस्ट जो डिसीजन है आप क्या ले सकते हैं उस पर मैं बात करेंगे। साथ ही साथ जो पूछ रहे थे कि IITs के लिए जो है वो क्या प्रोसीजर वगैरह है, ठीक है ना, IITs के लिए क्या प्रोसीजर वगैरह है उस पर भी अपन बात करेंगे। जैसे IIT रुड़की की बात करें तो IIT रुड़की ने अपना रजिस्ट्रेशन वगैरह जो है निकाल दिया है, तो बाकी कॉलेजेस भी अगर जिन कॉलेजेस ने नहीं निकाला, जिन IITs ने नहीं निकाला, वो भी धीरे धीरे निकाल देंगे। अभी अपन बात कर लेते हैं कि राउंड सिक्स के बाद आपको सबसे बेस्ट आपके हिसाब से आपको मतलब बेस्ट क्या करना चाहिए। सबसे पहले केस वन की बात कर लेते हैं कि NIT+ अगर सीट अलॉट हुई है तब आपको क्या करना चाहिए। तो देखिए उसके लिए मैंने कुछ केसेस बनाए, मतलब उसके लिए कुछ कंडीशंस हैं कि मान लीजिए अगर आपको NIT+ seat allot हुई है और आप उस सीट से सेटिस्फाइड हैं, ठीक है, जो आपको josaa में NIT+ अभी सिक्स राउंड में या फिर वन से लेकर सिक्स राउंड के बीच में अगर NIT+ seat आपको अलॉट हुई है और सीट से आप सेटिस्फाइड हैं, ठीक है, तो आप जो पार्शियल एडमिशन फ़ी वगैरह वो आप पे कर दीजिए। अभी किसकी बात कर रहा हूँ, NIT+ system की बात कर रहा हूँ। तो अगर सेटिस्फाइड हैं, ठीक है, if you are satisfied तो पे पार्शियल एडमिशन फ़ी आप पे कर दीजिए, जो नाइन से थर्टीन नवंबर के बीच में उन्होंने दिया हुआ है, उनके बीच में आप पार्शियल एडमिशन फ़ी josaa की वेबसाइट पर लॉगिन करके आप पे कर दीजिए। इसके बाद फिर और अगर आप सेटिस्फाइड है तो रिपोर्ट टू ALLOTTED कॉलेज, जो भी आपको कॉलेज अलॉट हुआ है, ठीक है, जो भी आपको NIT मान लीजिए रूरकेला अलॉट हुआ है, जो भी NIT आपको अलॉट हुआ है, वहाँ पर आप अपना रिपोर्ट कर दीजिए वहाँ पर। और ऑनलाइन रिपोर्टिंग है इस बार, ठीक है, जो डॉक्यूमेंट वगैरह अपलोड करने के लिए बोल रहे हैं या इंस्टीट्यूट फी जो भी पे करने के लिए बोल रहा है वो आप पे वगैरह कर दीजिए, जिसकी यहाँ पर जो josaa ने दिया हुआ है सिक्सटीन से ट्वेंटी फर्स्ट नवंबर के बीच में, या आप ALLOTTED जो कॉलेज आपको अलॉट हुआ है उस पर आप जो रिपोर्ट कर दीजिए। अब बात बात कर लेते हैं कि मान लीजिए आप सेटिस्फाइड भी हैं, ठीक है, एलसीएफ मैंने केस लिया है कि अगर मान लीजिए आप सेटिस्फाइड हैं लेकिन साथ ही साथ आप CSAB में भी पार्टिसिपेट करना चाहते हैं, ठीक है ना, आप josaa की सीट को एक सेटिस्फाइड है उससे, ठीक है, और चाहते हैं कि थोड़ा सा अगर मेरे को ऊपर वाली सीट अगर मैं एक बार जाके देखता हूँ CSAB में कि अगर मुझे इससे अच्छी वाली सीट मिल जाती तो क्या दिक्कत है, तो अगर ऐसा आपके साथ केस है तो उसके लिए आपको क्या करना चाहिए कि देखिए यहाँ पर मैंने बोला आपको पार्शियल एडमिशन फ़ी तो पे करना ही है, ठीक है, जो नाइन से थर्टीन नवंबर के बीच में आपको पे करना है। उसके बाद फिर ये आप CSAB में पार्टिसिपेट कर लीजिए और CSAB में पार्टिसिपेट करने का जो आपको रजिस्ट्रेशन वगैरह है, ठीक है, जो रजिस्ट्रेशन वगैरह उसके अगर स्टार्ट की बात करें तो रजिस्ट्रेशन स्टार्ट होगा वो होगा सत्रह नवंबर सुबह दस बजे से आपका जो है रजिस्ट्रेशन CSAB का स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है ना। और जो सोलह तारीख है, ठीक है, सोलह तारीख शाम पाँच बजे जो है वो आपको वैकेंट सीट्स वहाँ पर दिखा दी जाएगी कि कौन कहाँ कौन से कॉलेज में कितनी वैकेंट सीट्स हैं। इसके बाद बात करें कि थर्ड आपको क्या करना है कि रिपोर्ट अगर जब आपको जब CSAB से जब कॉलेज अलॉट होगा तब आपको फाइनली अलॉट करना है, ठीक है, फाइनली ALLOTTED कॉलेज में जो आपको CSAB से अलॉट होगा, नहीं होगा तो जो josaa वाला अपना जो सिक्योर्ड है, ठीक है, कि अपने पार्शियल एडमिशन फीस तो पे कर ही दिया है, तो जो अपना सिक्योर्ड है अगर आपको CSAB में अलॉट नहीं हुआ तो वो वाला कॉलेज अपने को मिल जाएगा जो अपने को josaa में मिला था, ठीक है ना, josaa में जो रहा था वही रहेगा अगर अपने को CSAB में नहीं मिला तो। और अगर मान लीजिए CSAB में मिल जाता है तो josaa वाला कैंसिल हो जाएगा और जो CSAB का जो मिला है, ठीक है, उस उसको मैं फाइनली ALLOTTED कॉलेज बोलूँगा, ठीक है ना।
मतलब फाइनली ALLOTTED कॉलेज का आप समझ गए ना कि अगर CSAB मिला तो वो फाइनली ALLOTTED कॉलेज होगा, और अगर CSAB में नहीं मिला तो josaa वाला जो अपन सेव करके एक हाथ में बचा के गए थे CSAB में, तो वो वाला फाइनली ALLOTTED कॉलेज होगा। तो फाइनली ALLOTTED जो कॉलेज है वो ट्वेंटी फिफ्थ से थर्टीथ नवंबर के बीच में उसमें रिपोर्टिंग करना है, जैसा josaa के शेड्यूल में लिखा हुआ है। अब एक और केस हो सकता है कि मान लीजिए not satisfied with JoSAA seat, ठीक है ना, आपको josaa सीट मिली और आप सेटिस्फाइड नहीं है तो आपको विड्रॉ वगैरह करना है, तो विड्रॉ कर लीजिए, विड्रॉ इज पॉसिबल है, ठीक है ना। बस ये ध्यान रखिए कि विड्रॉ करने से पहले एक बार जो ALLOTTED कॉलेज है वहाँ पर उसका कॉन्टैक्ट करके या उससे इन्फॉर्मेशन निकाल के विड्रॉ और रिफंड रूल का आप देख लीजिए, क्या उनका रिफंड रूल है, क्या विड्रॉ रूल है, ठीक है, ये आप देख लीजिए। तो ये मैंने आपको NIT+ सिस्टम के बारे में बता दिए, तीनों केसेस बता दिए कि आप सेटिस्फाइड है तो बिल्कुल आप कर लीजिए, आपको CSAB में नहीं जाना चाहते तो बिल्कुल सेटिस्फाइड है तो CSAB मत जाइए, और यहाँ पर जो भी ALLOTTED कॉलेज है वहाँ पर आप अपनी रिपोर्टिंग वगैरह कर दीजिए। और अगर मान लीजिए अपनी जो सीट है उससे आप सेटिस्फाइड भी हैं लेकिन एक बार पार्टिसिपेट भी करना चाहते हैं CSAB में तो वो भी कर सकते हैं आप, ठीक है। इसके बाद बात कर लेते हैं IIT सीट अगर अलॉट हुई है तब क्या करना है अपने को, ठीक है। पहले अपने बात किया था NIT+ वाली सीट अलॉट हुई है उसके लिए NIT+ का आ, मतलब आपको पता ही है कि NIT+ का मतलब होता है कि NIT सीट हो गई या आई ट्रिपल IT सीट हो गई, ठीक है, ट्रिपल IT की सीट हो गई या GFTI की सीट हो गई या फिर IIEST शिवपुर वाली सीट हो गई, तो वो सारी NIT+ सिस्टम में आती हैं। अब बात करें तो अगर IIT सीट अलॉट हुई है तो देखिए अगर आपको फर्स्ट राउंड से सिक्स राउंड में या सिक्स राउंड में पहली बार अगर IIT सीट अलॉट हुई है तो अपना वो अगर पहली बार जिनको भी NIT+ सिस्टम में IIT में पहली बार अगर सीट अलॉट हुई है तो वो अपना डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करा लीजिए, ठीक है। जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है, जो टाइम दिया हुआ है इसमें josaa के शेड्यूल में लिखा है, उस टाइम आप अपना डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और जो सीट एक्सेप्टेंस फी है वो आप पे पे वगैरह कर दीजिए। इसके बाद अगर मान लीजिए अगर IIT सीट आपको अलॉट हुई है किसी भी फर्स्ट से सिक्स राउंड के बीच में, तो सिंपली आप एडमिशन प्रोसेस ले लीजिए, ठीक है। जो एडमिशन प्रोसेस है वो आप कहाँ मिलेगा तो आप बिल्कुल रेगुलरली चेक करिए जो भी आपको ALLOTTED IIT हुई है ना, जैसे अभी IIT रुड़की की बात करें, ठीक है, तो जैसे IIT रुड़की में जो उसका एडमिशन रजिस्ट्रेशन वगैरह है, आप उसकी वेबसाइट पर जाएंगे, IIT रुड़की की वेबसाइट पर जाएंगे, ठीक है ना, और आपको कोई दूसरी अलॉट IIT अलॉट हुई है तो उसकी आप वेबसाइट पर चेक करते रहिए, ठीक है। जैसे अभी IIT पटना का तो अभी कुछ नहीं आया है, ठीक है, वो भी आ जाएगा, एक दो दिन के अंदर ही आ जाएगा। तो अगर मान लीजिए अगर अपन IIT रुड़की की बात करें तो IIT रुड़की ने तो अट्ठाईस अक्टूबर को ही अपना यूजी एडमिशन रजिस्ट्रेशन निकाल दिया। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो एक पीडीएफ डाउनलोड होगी और पीडीएफ में क्या बातें लिखी हुई हैं उसको आप देख लीजिए कि उनको कब रिपोर्ट वगैरह करना है। तो जैसे ये पीडीएफ मैंने डाउनलोड कर ली थी तो इसको अपन ओपन करते हैं और इस पीडीएफ में क्या बातें लिखी हैं उसको अपन देख लेते हैं। तो देखिए यहाँ पर आप जब IIT रुड़की का जो वाला पीडीएफ है उसको डाउनलोड करेंगे तो यहाँ पर देखिए जब आप एनेक्शर फोर के अंदर आएंगे, ठीक है, ये जो एनेक्शर फोर है उसके अंदर आएंगे तो वहाँ पर वो दिया हुआ है कि schedule of online admission and registration जो है वो सत्रह से अठारह नवंबर के बीच में, दो दिन का आपको टाइम मिला है। अगर IIT रुड़की की कोई सीट अलॉट होती है तो उसका आपको सत्रह से अठारह नवंबर के बीच में अपना एडमिशन और रजिस्ट्रेशन वगैरह वो कराना है, ठीक है ना। यहाँ पे दिया हुआ है कम, जो completion of final JoSAA round, जैसे आज आज हो गई सात नवंबर को जो josaa round का कंप्लीशन हो गया है। इसके बाद फिर आपको कुछ इनरोलमेंट नंबर्स और ईमेल आईडीज़ मिलेंगी, ठीक है, पंद्रह से सोलह नवंबर के बीच में, और सत्रह से अठारह नवंबर के बीच में आपको ये to be completed by all the candidates. तो ये अगर आपको एडमिशन लेना है IIT रुड़की में तो आपको ये सत्रह से अठारह नवंबर के बीच में जो भी इनका एडमिशन और रजिस्ट्रेशन का जो भी प्रोसेस है वो आपको फॉलो करना है, ठीक है। ये पूरी पीडीएफ को आप पढ़ सकते हैं। यहाँ पर ये IIT रुड़की ने अट्ठाईस अक्टूबर को ये पूरी अपना एडमिशन प्रोसेस का निकाल दिया था, इसको आप बिल्कुल रीड आउट कर सकते हैं। अभी इसमें बिल्कुल डीप डीप में नहीं जाते अपन।
अपन बात कर रहे थे यहाँ पर। अब मैंने तो IIT सीट्स के बारे में बता दिया, IIT सीट्स ALLOTTED हुई है तो आप एडमिशन प्रोसेस फॉलो करिए, जो भी आपकी जो भी IIT अलॉट हुई है उसकी वेबसाइट को आप रेगुलरली चेक करते रहिए। जैसे अभी IIT रुड़की ने तो लॉन्च कर दिया, बाकी भी IIT जिन्होंने नहीं किया है वो भी कर देंगे, आप रेगुलरली चेक करते रहिए। अब बात कर लेते हैं कि अगर कोई सीट ही अलॉट नहीं हुई है, फॉर एग्जाम्पल josaa में कोई सीट ही अलॉट नहीं हुई हमको फर्स्ट से सिक्स राउंड में, तब क्या करना है। तो देखिए पहली बात तो आप होप होप को लूज़ मत करिए, ठीक है ना, डोंट लूज़ होप, थोड़ा पॉजिटिव रहिए, ठीक है। मतलब अभी अभी भी थोड़ी ना, मतलब अभी भी चांसेस हैं अपने पास, एक और चांस है अपने पास, one more chance CSAB 2020। तो बिल्कुल अगर आपको सीट अलॉट नहीं हुई है, ठीक है, तो CSAB 2020 में चांस है अभी, तो बिल्कुल आप जो होप है बिल्कुल खोइए मत। इसके बाद बात करें कि अगर ये मैंने सारी चीज़ें यहाँ पर बता दी आपको, सारे तीनों केसेस बता दिए, ठीक है। अब बात कर लेते हैं कि अगर मान लीजिए अगर CSAB में एक एक पॉइंट मैंने लिखा है CSAB में कि CSAB में अगर जा रहे हो तो इन चीज़ का थोड़ा सा ध्यान रखना कि चॉइस फिलिंग थोड़ी वेल ऑर्गेनाइज होनी चाहिए, ठीक है ना, मतलब पूरा एनालिसिस करके, क्योंकि तुम्हें पता है कि सोलह नवंबर को, सोलह नवंबर जो सोलह नवंबर पाँच पी एम पे आपको सीट वैकेंट्स दिखा दी जाएंगी, कहाँ कौन सी एन आई टी, कौन सी NIT+ में, N I T, triple I T, G F T I में कहाँ पर कितनी सीटें खाली हैं, वो पूरा आपको शो कर दिया जाएगा। तो उसके हिसाब से फिर अपना दिमाग लगाना कि मतलब कौन सी सीट मेरे को टारगेट करनी है, पूरा मतलब थोड़ा वेल ऑर्गेनाइज चॉइस फिलिंग करना है यहाँ पर, ठीक है ना। जो कॉलेजेस में इंटरेस्टेड नहीं है वो डालना ही मत। इसके बाद फिर बात करते हैं कि सेकंड है, सेकंड चीज़ ये ध्यान रखना CSAB में कि प्रॉपर रिसर्च करके जाना। जैसे अभी मैंने बताया कि सोलह नवंबर फाइव पी एम पे आपको डिस्प्ले ऑफ वैकेंट सीट्स हो जाएगी इन इन NIT+ में, तो उसके हिसाब से पूरा सोच समझ के जाना कि अगर हाँ, जैसे फॉर एग्जांपल आपका ऐसा केस है कि आपको किसी जैसे मान लीजिए NIT कुरुक्षेत्र में आपको मैकेनिकल मिल गई, आप चाह रहे थे कि इलेक्ट्रिकल मेरे को मिल जाए, ठीक है, मतलब इस सीट को आप बिल्कुल सेव करके जाना चाहते हैं, बिल्कुल सिक्योर्ड करके आप जिस सी में पार्टिसिपेट करना चाहते हैं, तो आपको NIT में, NIT कुरुक्षेत्र में मैकेनिकल मिल गई, आप चाहते हैं कि भैया अगर मैं एक बार देखूँ तो सही CSAB में एक बार जाके देखूँ, तो उससे जाने से पहले यहाँ रिसर्च कर लीजिए कि इलेक्ट्रिकल की कितनी सीटें खाली हैं, खाली है कि भी नहीं, खाली है तो ही जाइए ना, अगर नहीं खाली तो फिर जाने का क्या मतलब है। तो वही मैं कह रहा हूँ कि मतलब पूरा प्रॉपर रिसर्च करके बिल्कुल जाइएगा यहाँ पर CSAB में। इसके बाद अगर अपने को josaa में भी अच्छी सीट मिल गई है तो इसके बाद फिर है कि अगर अच्छी, अगर आपने बिल्कुल वेल ऑर्गेनाइज रखा है और प्रॉपर रिसर्च के साथ जा रहे हो, ठीक है ना, पूरा cut off वगैरह पूरा एनालाइज किया है, सब कुछ चॉइस फिलिंग अच्छे से करिए, तो श्योरली अगर अपनी रैंक अगर जस्टिफाइड होगी उस सीट के लिए तो surely you will get a good seat, ठीक है ना, अपनी रैंक के हिसाब से तुम्हें अच्छी सीट मिली जाएगी, ओके। और एक चीज़ और एक चीज़ बताना चाहता हूँ, कभी मैंने ऐसा किया नहीं है लेकिन इस बार मैं कर रहा हूँ कि अगर मोल कोई भी काउंसलिंग से, अगर CSAB काउंसलिंग से कोई भी रिलेटेड हेल्प वगैरह चाहिए, ठीक है, तो मैं अपना व्हाट्सएप नंबर दे रहा हूँ, ठीक है, व्हाट्सएप नंबर यहाँ पर मैं अपना कर देता हूँ, आप लोगों के साथ शेयर कर देता हूँ। व्हाट्सएप नंबर ये है मेरा eight seven seven zero one three three zero nine one. अगर कुछ भी काउंसलिंग से रिलेटेड या कुछ भी अगर कुछ भी डाउट वगैरह हो सकता है, ठीक है, तो अगर जैसे क्या होता है कि कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो आप, कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो, लेकिन अगर कुछ काउंसलिंग से रिलेटेड कुछ हेल्प वगैरह है तो व्हाट्सएप नंबर पर भी पूछ सकते हो, ठीक है। ये अपना व्हाट्सएप नंबर मैंने आपको दे दिया। तो ठीक है, ये वीडियो इसी के अबाउट थी कि आपको क्या करना चाहिए राउंड सिक्स के बाद। सबसे बेस्ट आपके लिए क्या हो सकता है, ठीक है। अब वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं, ठीक है। और इस बार जो है कट ऑफ हाई गए, मैंने एक स्टूडेंट को देखा था उसको जो है जी एफ टी आईज मिल रही थी, लेकिन इस बार उसको एन आई टीज़ मिल गई, ठीक है। तो देखिए मतलब इस बार कट ऑफ बड़े स्पाइक हुए हैं और CSAB में तो और हाई चांसेस है मिलने का। तो बिल्कुल अब बिल्कुल आप अपना हिसाब से बिल्कुल प्लान करिए, ठीक है। जिस भी आप कैटेगरी है उस हिसाब से आप प्लान करिए, ठीक है। आई थिंक मैंने सारी चीज़ें यहाँ पर बता दी हैं। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर देना, चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं ऐसे ही नेक्स्ट वीडियो में।